आजकल Capital Smart City का जब भी जिक्र होता है तो सबसे पहला सवाल जो सुनने को मिलता है वो ये मिलता है, Capital Smart City का interchange M2 motorway पे कब बन रहा है। इसमें पूछने वाले को कोई ताल्लुक नहीं है, इसमें पूछने वालों को कोई कसूर नहीं है, क्योंकि Capital Smart City को जब हमने प्रमोट करना स्टार्ट किया था बतौर सेल्स पार्टनर, सबसे पहले हमने मार्केटिंग में जो चीज़ हमने पिच की थी Capital Smart City को सेल करने के लिए, हमारे दो जो पिच में सबसे दो स्ट्रॉन्ग पॉइंट होते थे। Number one, Capital Smart City के जो ओनर हैं या डेवलपर हैं उसका नाम है Habib Rafiq limited H R L. Second point है Capital Smart City वाहिद प्रोजेक्ट है जिसे M two motorway Islamabad Lahore Islamabad motorway पे अपना interchange मिलने जा रहा है। इसकी बेस पे हज़ारों ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने हमारी बात पे यकीन माना और उसको Capital Smart City में इन्वेस्टमेंट की। और अभी तक किसी की इन्वेस्टमेंट ये है कि किसी की इन्वेस्टमेंट कोई डूबी नहीं है, कोई नुकसान नहीं हुआ, बट कुछ डिलेज आए हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं जिक्र करूंगा Capital Smart City में interchange के हवाले से और Capital Smart City में interchange के हवाले से हट के बाकी जो डिस्ट्रिक्ट्स अब तक लॉन्च किए गए हैं उनमें अब तक डेवलपमेंट का स्टेटस कहाँ फॉल करता है। अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. और आज के इस वीडियो में आपको जो interchange का मेन पॉइंट है, जो सबसे कलीदी पॉइंट है, उसके हवाले से बात करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले जी interchange की कंस्ट्रक्शन कब तक स्टार्ट होगी। Even though Capital Smart City के बीइंग the sales partner, मैंने ही यूट्यूब पे मल्टीपल टाइम ये वीडियो बनाई, Capital Smart City का अप्रूवल हो गया, minutes of the meeting National Highway Authority की वेबसाइट पे चेक कर लें, यहाँ चेक कर लें, वहाँ चेक कर लें, आपको Capital Smart City के interchange की अप्रूवल की हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक जो लेटर है, जो प्रॉपरली डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में है, आपको वेबसाइट से मिल जाते हैं। तो interchange बनने ना बनने में अभी तो जो सबसे पहला रोल आता है वो आता है कि क्या interchange अप्रूव है, तो इसका जवाब है yes, hundred ten percent Capital Smart City का M two motorway पे पॉइंट नंबर 332, पॉइंट नंबर 333 पे interchange अपना अप्रूव है। सेकंड पॉइंट आता है कि इस पॉइंट, इस interchange वाले पॉइंट पे कंस्ट्रक्शन कब तक स्टार्ट होगी। Capital Smart City का इस वक्त जो interchange का अप्रूवल है, जो नेशनल हाईवे अथॉरिटी से जितना इसका प्रॉपरली कंसर्न बॉडीज होती हैं उनसे जो अप्रूवल का काम है वो हंड्रेड परसेंट मुकम्मल हो चुका है। एक चीज़ इसका डिले है Capital Smart City के interchange के डिज़ाइन का, जो Capital Smart City ने डिज़ाइन पुट किया था उस डिज़ाइन में कोई ऊंच नीच आई थी, इस वजह से Capital Smart City के interchange के डिज़ाइन की वजह से उसको होल्ड किया हुआ है। पहला पॉइंट तो ये आ गया। और दूसरा पॉइंट इसमें यह आता है Capital Smart City के interchange का डायरेक्टली और इनडायरेक्टली लिंक जो है वो सिटिंग फेडरल गवर्नमेंट से भी है। इससे पहले Pakistan में आप जानते हैं कि अप्रैल 2022 तक इमरान खान की गवर्नमेंट थी और चीज़ें बहुत हद तक स्टेबल जा रही थी, इकॉनमी बिल्कुल स्टेबल हो गई थी, सब कुछ स्टेबल था। फिर due to certain problems in the political setup कुछ चीज़ें हुई और इमरान खान को वजारत उज़्मा छोड़ के जाना पड़ा। शहबाज शरीफ ने जब से टेक ओवर किया है तो एक डेफिनेटली दूसरी गवर्नमेंट आई है, तो कोई भी इस तरह के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, मेगा प्रोजेक्ट्स काउंट होते हैं, क्योंकि M two motorway, Lahore Islamabad motorway government का, Pakistan की हुकूमत का आज तक का सबसे फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है। और इस फ्लैगशिप प्रोजेक्ट के ऊपर अपना जो सबसे बड़ी Pakistan की कंस्ट्रक्शन की फ्लैगशिप कंपनी है, उसका सबसे जो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है Capital Smart City, उसने फ्लैगशिप interchange बनाना था। तो इस लिहाज से चीज़ें बहुत ज़्यादा जो है गवर्नमेंट से रिलेट करती हैं। तो गवर्नमेंट के जाने के बाद जो ऊंच नीच हुई है गवर्नमेंट में, पॉलिटिकल सेटअप में, उसकी वजह से चीज़ें बहुत ज़्यादा तमाम मैं ब्यूरोक्रेटिक लेवल तक अगर बात करूं तो आपकी तमाम चीज़ें जो वो स्टैंड स्टिल पे आई हुई हैं। Pakistan की इकॉनमी जो है इस वक्त वो 16% मार्केट डिफरेंशिएट पे चल रही है। यानी अगर आप बैंक रेट देखें डॉलर का 240 plus minus, open market rate देखें तो 16% की डेफिसिट जा रहा है इस वक्त मार्केट में। तो इस लिहाज से Pakistan की करंट इकोनॉमिक सेटअप की वजह से जो interchange वाली बात है वो तो इस बात की नज़र हो जाती है। लेकिन एनी केस मैं जो उस बात पर दोबारा वापस आता हूँ कि interchange construction कब तक स्टार्ट होगी। अगर मैं ब्लैक एंड वाइट में बात करूं तो interchange construction तब तक स्टार्ट नहीं हो सकती जब तक Pakistan में स्टेबल पॉलिटिकल सेटअप नहीं आता, क्योंकि ये interchange जो है इसकी परमिशन परमिशन अगर सिर्फ NHA को अगर डेढ़ से दो अरब रुपया देना पड़ा है तो इमेजिन करें कि बाकी जो कंस्ट्रक्शन वगैरह इस तरह की चीज़ें होनी है उसमें कितने बिलियन रुपीज़ इन्वेस्ट होने थे। और ओवरऑल Capital Smart City जो है वो बिलियन डॉलर प्रोजेक्ट है। बिलियन डॉलर प्रोजेक्ट का मतलब ये है कि Capital Smart City में आने वाले दिनों में जो चीज़ें आनी हैं वो बहुत ही बड़े मैसिव लेवल की, बहुत ही फ्लैगशिप लेवल की हैं। तो ये interchange जो है इसकी रुकावट किसी हद तक गवर्नमेंट से रिलेट करती है। तो ये चीज़ें हैं Capital Smart City में। आज की डेट में आपको ऑन ग्राउंड फिजिकल ग्राउंड पे interchange construction स्टार्ट नहीं आती, नज़र नहीं आती। साइड वाइज जो Capital Smart City में जो इस वक्त लीड कर रहे हैं, Capital Smart City का एक डिपार्टमेंट लीड कर रहे हैं ब्रिगेडियर आबिद Kabir Cheema, जो Business development लीड कर रहे हैं, उनकी तरफ से जो उनकी एक्टिविटी है वो आपको आ, शायद Social Media पर इतनी नज़र नहीं आती, लेकिन ओवरऑल उनकी एक्टिविटी जो है बहुत ज़्यादा स्पीड से जारी है। अगर रिसेंटली मैं पिछले तीन महीने काउंट करूं, नब्बे दिन के अंदर अंदर Capital Smart City जो इंप्रूवमेंट हुई है उनमें सबसे पहली इंप्रूवमेंट ये है कि National University of Modern Language NUML को उसकी लैंड प्रॉपर हैंड ओवर कर दी गई है, जिस पे NUML ने प्रॉपरली कंस्ट्रक्शन साइट पे स्टार्ट कर दिया। I repeat, NUML को लैंड हैंड ओवर हो गई है और उसने अपने प्रोजेक्ट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दिया है। सेकंड इज कि जो नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी थी, जिसमें भी एक नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ एक दूसरी कंपनी ने मिलकर एक ट्राई पार्टी एक वहाँ पे प्रोजेक्ट करने लगे हैं, जिसमें National University of Technology, Capital Smart City और एक थर्ड पार्टी कंपनी भी होगी जिसका एक बीच में एक शेयर्स होंगे, स्टेक्स होंगे। उस प्रोजेक्ट पे भी कंस्ट्रक्शन आने वाले दिनों में आपको नजर आएगी। On the other side third project की अगर बात करें साइट पे, तो साइट पे इस वक्त जाके आपको दो bridges की मुकम्मल ऑपरेशनल हुए मिलते हैं, जिसमें ओवरसीज ईस्ट को कनेक्ट करने वाला चक्री रोड से ब्रिज जिसका नाम entrance road entrance road bridge number two था। इसके अलावा चक्री रोड से एग्जीक्यूटिव ब्लॉक को कनेक्ट करने वाला ब्रिज, उसकी कनेक्शन जो प्रॉपरली इनॉग्रेशन है वो हो चुकी है, जिसका जाहिद जाहिद साहब ने खुद इटसेल्फ इसका इफ्तिताह किया है। अब थर्ड ब्रिज पे काम स्टार्ट हो गया है, जो कनेक्टिंग रोड वन को चक्री रोड कनेक्ट करेगा ओवरसीज प्राइम से होते हुए with the main Overseas East. अब तीन bridges कंप्लीट होंगे तो इसके अलावा स्मार्ट सिटी का चक्री रोड साइड पे जितना काम होगा वो खत्म हो जाएगा। एक ब्लॉक है चक्री रोड वाली साइड पे ओवरसीज प्राइम, जिसकी डेवलपमेंट जो है रातों रात बहुत ज़्यादा स्पीड से जारी है। और इस वक्त कोई भी इंडिविजुअल चाहे तो ओवरसीज प्राइम में, जिसकी रिसेंट डेज में बैलेटिंग भी हुई है, वहां पे अपने प्लॉट पे पोजेशन अप्लाई करके घर बना सकते हैं। ये Capital Smart City की तरफ से बहुत बड़ा इंसेंटिव है उन मेंबर्स के लिए जिन्होंने तीन साढ़े तीन साल के पेमेंट प्लान में प्लॉट लिए हुए थे और आज की डेट में वो with the time frame of almost I think two years two years के अंदर अंदर अपनी जो भी इंस्टॉलमेंट है वो पे करके अपने प्लॉट को उनको नंबर लग चुके हैं, प्रॉपरली बैलेटिंग हो चुकी है, वो अपने प्लॉट पे पोजेशन अप्लाई करके कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। ये बहुत बड़ा बेनिफिट है उन मेंबर्स के लिए जो इंस्टॉलमेंट में प्लॉट लेके उस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करना चाहते हैं। Pakistan में ऐसे आपको कोई प्रोजेक्ट नजर नहीं आते जहां पे आपको ड्यूरिंग इंस्टॉलमेंट पोजेशन ऑफर हो जाए, तो Capital Smart City Overseas Prime में ये वाला पोजेशन ऑफर हुआ है।
अब थर्ड पॉइंट जो आगे आते हैं, Capital Smart City में दूसरा डिस्ट्रिक्ट ओवरसीज ईस्ट है। ओवरसीज ईस्ट में सारा डिस्ट्रिक्ट डेवलप है सिवाय दो ब्लॉक्स के, दो सेक्टर्स के, जी ब्लॉक और एच ब्लॉक। उसमें भी तकरीबन 60-70% ऐसा एरिया था जो पहले लैंड लिटिगेटेड था, लैंड का इशू था वहाँ पे। अब मेरा ख्याल है वो तकरीबन सारा एरिया सॉर्ट आउट हो गया और वहाँ पे अभी ऑन ग्राउंड जाके देखें जी और एच ब्लॉक में, मैं आने वाले दिनों में ट्राई करूंगा उसकी प्रॉपरली ड्रोन फुटेज और प्रॉपरली ग्राउंड फुटेज ऐड करके एक वीडियो बना दूं। प्रॉपरली साइट पे आपको कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई नजर आती है जी ब्लॉक और एच ब्लॉक में। ओवरसीज प्राइम में पोजीशन मुकम्मल है, जी ब्लॉक में पार्शली कह लें दो ब्लॉक्स के अलावा तमाम ब्लॉक्स में पोजीशन अवेलेबल है। बात करते हैं वैसे सेंट्रल की, तो सेंट्रल ब्लॉक में जो सबसे पहला पोजीशन ऑफर होगा मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, मुझे नहीं पता बाकी ब्लॉक्स से क्या होता है, तो उसमें sector A, sector B, sector C, sector D, sector E का होगा। सेक्टर डी का कुछ पार्शियल पार्ट है जो लिटिगेटेड है, बाकी तमाम का तमाम पार्ट जो क्लियर है उसका पोजीशन आप आने वाले दिनों में देखेंगे आपको ऑन साइट हैंड ओवर होता हुआ नजर आएगा। उसकी वजह यह है कि सेक्टर ए बी सी के साथ जो परली तरफ कनेक्टिंग रोड है जिसकी विड्थ थी 180 फीट, जिसपे चार मरला और आठ मरला कमर्शियल प्लॉट लोकेटेड थे, उसकी डेवलपमेंट बल्कि कारपेटिंग वाला जो काम है वो हो रहा है साइट पे, तो आने वाले दिनों में ये वाला काम भी मुकम्मल हो जाएगा, तो इसकी वजह से उस साइड पर पोजीशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा। Again back to the basic point which is interchange, के interchange प्रॉपर्ली कब स्टार्ट होगा इसके बारे में ये कहना अभी तक पॉसिबल नहीं है, क्योंकि Pakistan में जब तक पॉलिटिकल सेटअप आपका प्रॉपरली स्टेबल नहीं होता तो Capital Smart City पे ये चीज़, इस चीज़ पे कमेंट करना मेरे बस में नहीं है। हो सकता है कि मैं कोई भी कमेंट करूं, जैसे पास मैंने कमेंट्स किए थे कि Capital Smart City का interchange जब स्टार्ट होने वाला है, फिर वो गलत हो गया, क्योंकि जिस पार्ट में गवर्नमेंट इन्वॉल्व हो तो वो प्रोजेक्ट जो है वो इतना आसानी से इतना जल्दी क्लोजली नहीं बनते। इसकी सबसे बड़ी एग्जाम्पल है कि बीस से बाईस साल पच्चीस साल पहले स्टार्ट होने वाला रिंग रोड, रावलपिंडी रिंग रोड, जिसका इफ्तिताह भी हुआ है लेकिन ऑन ग्राउंड एक्टिविटी नहीं हो सकी, क्योंकि Pakistan में कोई पॉलिटिकल स्टेबल पॉलिटिकल सेटअप आज की डेट में नहीं है। So this was it from today. अगर आप Capital Smart City या लाहौर स्मार्ट टीम बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।